चालाक खरगोश एक जंगल की कहानी। जंगल के दिल में एक ताकतवर शेर रहता था जो खौफ से हुकूमत करता था। लेकिन उसकी शिकार करने की भूख कम होने लगी, जिसके बाद उसने जंगली बाशिंदों पर एक नया कानून लगाया। शेर ने फरमाया कि हर रोज़ एक जानवर कुर्बानी देना होगा ताकि उसकी भूख को मिटाया जा सके। जंगल इस बात का डर से कांप रहा था। एक दिन खरगोश का भी कुर्बानी देने का वक्त आया, लेकिन चालाक खरगोश के पास अपने आप को बचाने का एक मंसूबा था, साथ ही अपने जंगली साथियों को भी। खरगोश ने शेर को एक खाई में फंसाए हुए दूसरे शेर के बारे में कहानी सुनाया, जो शेर के इजाफी और गुरूर को जाग उठाया। खरगोश का धोखा मानते हुए शेर जल्द ही खाई में कूद गया ताकि अपने समझाए गए दुश्मन से मुकाबला करे, मगर उसके लिए जो था वो उसका इंतज़ार ना था। शेर ने बहुत देर बाद समझा कि उसने चालाक खरगोश से हार गया। खाई में फंस कर वो मदद की आवाज़ लगाता है और इस तरह प्यारे देखने वालों, चालाक खरगोश की कहानी हमें ये सिखाता है कि जहनीत और चालाक दिमागी कुव्वत भारी ताकत पर भारी होती है। ये हमें याद दिलाता है कि ज़िंदगी के खेल में हमेशा सबसे ताकतवर नहीं जीतते, बल्कि उनके जीत जिनके पास हौसला और दिमाग होती है।
If you enjoyed the video, please, please consider liking and subscribing. Your support inspires us to create more exciting content. Thank you for watching.